Hi friends, assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी। तो आज हम बनाने जा रहे हैं baingan ka bharta, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। आप एक बार इसे इस तरीके से बनाकर देखिए, बार बार इसी तरीके से बनाएंगे, ये मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ। तो इसमें मैं आप लोगों को एक Ingredients बताऊँगी, सीक्रेट Ingredients है, तो जिससे कि भरता बहुत ही टेस्टी बनता है। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। Video pasand aata hai to like ज़रूर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड्स में। और अगर चैनल पर नए आए हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो baingan ka bharta बनाने के लिए सबसे पहले मेन Ingredients हमें चाहिए baingan। तो baingan मैंने यहाँ पर लिए हैं, दो baingan हैं, jumbo size के आते हैं। भरते के लिए अलग से baingan आते हैं, छोटे साइज़ के baingan यहाँ पे यूज़ नहीं करना है। ये पर्पल कलर के जो baingan आते हैं वही भरते के लिए यूज़ करना है। तो इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था। थोड़ा सा तेल इस पर हम इस तरीके से लगा देंगे, क्योंकि हमें इसे भून लेना है गैस पर। अगर आपके पास चूल्हा है, नॉर्मली जो गांव में चूल्हा यूज़ किया जाता है, तो उसमें अगर भूने तो इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है। लेकिन चूल्हा हमारे पास नहीं है तो गैस पर ही इसे हम भून लेंगे। तो तेल मैंने लगा लिया है सब baingan को इस तरीके से। अब गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे और baingan इस पर रख देंगे। तो इसे अलट पलट करके हमें अच्छे से भून लेना है ताकि ये अंदर तक पक जाए, कच्चा ना रहे। तो देखिए इस तरीके से मैं इसे घुमा घुमा कर भून रही हूँ। अब यहाँ पर एक नाइफ़ लिया है मैंने और इस तरीके से मैं चेक कर रही हूँ कि baingan अंदर तक पका है कि नहीं। तो देखिए baingan बहुत ही अच्छे से अंदर तक गल चुका है, पक चुका है। सब साइड से मैं नाइफ़ इस तरीके से डालकर देख रही हूँ तो baingan बहुत ही अच्छे से भून चुका है। तो अब मैंने इसे निकाल लिया है एक प्लेट में और आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट हो गया है baingan। देखिए बहुत ही अच्छे से भून चुका है। इसी तरीके का हमें भून लेना है baingan। तो दोनों baingan को मैंने इसी तरीके से भून लिया है और इसका जो छिलका है हमें निकाल लेना है। ऊपर का जो ये ब्लैक वाला छिलका है वो हम निकाल लेंगे ठंडा होने के बाद। तो देखिए फ्रेंड्स, ऊपर का जो छिलका था ब्लैक वाला वो मैंने निकाल लिया है। baingan को बहुत ही अच्छे से क्लीन कर लिया है, baingan क्लीन हो चुका है। तो इसे हमें मैश करना है, तो आप बेलन या स्पून कोई भी चीज़ यहाँ पे ले सकते हैं। मेन चीज़ ये है कि हमें इसे अच्छे से मैश करना है प्लेट में ही इस तरीके से। तो baingan की हम इस तरीके से पिटाई करते हुए इसे मैश करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दोनों baingan को मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने baingan बनाने के लिए एक फ्राई पैन रख दिया है गैस पर। दो टेबलस्पून ऑयल मैंने गरम कर लिया है। फ्लेम को लो कर देंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे आठ से दस कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ते को वॉश कर लिया था, इसमें ऐड कर दिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ की कट की हुई प्याज। इसे भी अच्छे से भून लेंगे। तो इसका कच्चापन निकलने तक हमें प्याज को भून लेना है, ज़्यादा जलाना नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर प्याज मेरी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। इसी तरीके की हमें प्याज चाहिए।
तो इसे ज़्यादा जलाना नहीं है, इसी तरीके की प्याज चाहिए। वन टीस्पून हरी मिर्च का पेस्ट हम इसमें ऐड कर देंगे। हरी मिर्च की क्वांटिटी को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। ज़्यादा Ingredients इसमें नहीं पड़ेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब चीज़ों को। baingan इसमें ऐड कर देंगे। baingan को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब मसालों के साथ। फ्लेम को लो कर देंगे। लो फ्लेम पर हम इसे भूनते जाएंगे। नमक इसमें ऐड कर देंगे। वन टीस्पून मैंने ऐड कर दिया है, आप अपने हिसाब से करना। अब यहाँ पर सीक्रेट Ingredients ये है कि magic masala का एक पैकेट हम डाल देंगे। कोई भी किराना स्टोर में आसानी से मिल जाता है तो हम इसमें ऐड कर देंगे। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। baingan को हम अच्छे से स्पून से मैश करेंगे। इसमें जो बचा हुआ जो baingan होता है अच्छे से मैश नहीं होता है कभी-कभी, तो इस तरीके से स्पून से प्रेस करते हुए इसे भी हम मैश करते हुए भून लेंगे फ्राई पैन में ही। तो baingan को मैंने बहुत ही अच्छे से भून लिया है सब मसालों के साथ और मैश भी कर लिया है। अब इसे हम कवर कर देंगे, दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दो से तीन मिनट मेरे कंप्लीट हो चुके हैं। baingan बहुत ही बढ़िया बन के रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है। तो इसे मैं गार्निश करूँगी फ्रेश हरे धनिए के पत्तों के साथ। तो बारीक कट करके मैंने फ्रेश हरा धनिया डाल दिया है। ढेर सारा डालना है, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक बार स्पून से चला देंगे। तो यहाँ पर baingan का bharta मेरा बनके रेडी हो गया है। तो मैं इसे डिश आउट कर रही हूँ। फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। तो देखिए कितने कम समय में हमने इसे बनाया है, बहुत ही टेस्टी बनता है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। आप इसे रोटी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो video pasand aata hai to like ज़रूर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड्स में। अगर चैनल पर नए आए हैं, पहली बार मेरा video देख रहे हैं तो चैनल को प्लीज़ subscribe कर दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली video आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नई और आसान सी recipe के साथ। तब तक दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।